Hello Friends, आज मैं आपके साथ trending फुल्जश सोडा की रेजपी शेयर करूँगे फुल्जश सोडा की रेजपी बहुत ही spicy होती है जिससे एक गूट भी पीना बहुत ही मुश्केल होता है लेकिन आज मैं आपको घर पे इसका टेस्ट बिल्कुल बैलेंस करते हुए बहुत ही असान तरीके से बनाना बताऊंगी जो की चटपटी भी होगी, तीखी और मिठी भी होगी तो आईए रेस्पी सुरू करते हैं एक मिक्सिस जार में थोड़ी सी धनिया पत्ती और पुदिनी के पत्ते लेंगे जिसमें 3-4 हरिमीच और 1 इंच का अजर कटुक्रा डाल लेंगे ब्लैक सॉल्ट और नॉर्मल सॉल्ट टेस्ट के एकॉर्डिन डाल लेंगे और 1 टेबल स्पून चीनी भी अड़ करेंगे और इसमें थोड़र सा पानी डालते हुए इसे अच्छी तरीके से पीस लेंगे देखी, कुछ इस तरीके से हम इसे पीस कर रेड़ी कर लेंगे अब एक कटोरी लेंगे जिसमें 2 टेबल स्पून चिया सीद, जिसे सबजे का सीद भी कहते हैं डाल देंगे और इसमें थुब पानी डालकर इसे भीगोकर हम साइड में रख देंगे Chiasin हमारे हेल के लिए बहुत ही अच्छी होती है और किसी भी ड्रिंक में अगर हम इसे एड करते हैं तो एक बहुत अच्छी सी कुलिग इफेक्ट भी देती है अब हम एक short glass लेंगे जिसमें 1 table spoon पुदीनी का पेश्ट जो हमने बना कर रखा है उसे डाल लेंगे थोड़ी से black salt और half table spoon PCV चीनी आड़ करेंगे अब इसमें एक बड़ा नीवू का रस डाल लेंगे और इस सभी को बहुत अच्छी तरीके से mix कर लेंगे अब हम एक बड़ा सा glass या जार लेंगे इसमें मैं 1 table spoon पुदीनी चीनी आड़ कर रही हूँ चीनी मैं इसलिए आड़ कर रही हूँ क्योंकि जो मैंने मिर्चे इस्तमाल करी है वो बहुत ही spicy है अब हम इसमें कुछ ice की cubes डाल लेंगे और एक या दो table spoon chia seed आड़ करेंगे जो हमने भीगो कर रखा था अब यहाँ पे हम soda आड़ करेंगे soda बिल्कुल fresh होना चाहिए जिसे कि हम तुरंथ खोल कर इस्तमाल करें क्योंकि इसमें freeze जो है वो बहुत अच्छी होगी इसमें बिल्कुल glass के उपर तक हम डाल लेंगे थोड़ी से space रहने देंगे और फिर हमने जो short glass ready करी है उसे बहुत ही सब्धानी से दीरे से इसके अंदर हम डाल देंगे वाव आप देख सकते हैं इसमें कितना अच्छा सा eruption आ रहा है बिल्कुल volcanic effect दे रहा है मुझे इसके recording करने थी इसलिए मैंने इसे tray में रखकर सर्फ किया था और इसकी जो सारी eruption है जो इसकी जो फिज है वो बाहर निकलकर बिल्कुल tray में आ गई है लेकिन जब आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं जब आपको इसे पीना हो तो एक हाथ में सोड़ी का ग्लास ले और दूसरे हाथ में जो short ग्लास है उसे ले और तुरंत डाले और तुरंत पिलने इसे बिल्कुल गिरने ना दे तभी इस फिल्जर सोडा का पीने का मज़ा है तो आप इसे बनाएं और फिल्जर सोडा को इंजोए करें इसका टेस्ट बिल्कुल बालेंस है और बहुत ही चटपटी है आप इसे घर में बहुत आसानी से बना सकते हैं और एक डिफरेंट टेस्ट और डिफरेंट फिल के साथ आप इसे इस्तिमाल कर सकते हैं तो अगर आपको ये हमारी रेस्पी पसंद आई हूँ तो आप इसे like और share जरूर करें और अपने comments में लीकर जरूर बताएं और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है एकई में भूर अपने हमारे चैनल कर सकते हैं झाल झाल